हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके री-रजिस्ट्रेशन के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना है कि री-रजिस्ट्रेशन जो है वो हमसे नहीं हो रहा है, या री-रजिस्ट्रेशन हो गया है तो हम कैसे चेक करें कि हमारा री-रजिस्ट्रेशन हो गया है, उसकी स्लिप कहाँ से डाउनलोड करें। तो आज की इस वीडियो में हम यही चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले री-रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको री-रजिस्ट्रेशन के पोर्टल पे आना होगा। यहाँ पर रजिस्टर ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे री-रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ से इस पोर्टल पर आ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया है कि 15 जनवरी आपकी लास्ट डेट है री-रजिस्ट्रेशन की, इसे आगे भी एक्सटेंड किया जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर I have read पे टिक करना है, प्रोसीड पे क्लिक करना है, then आप यहाँ पर स्टूडेंट पोर्टल पर आ जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अगर आप यहाँ पर न्यू यूज़र हैं, अगर आप यहाँ पहले से यूज़र हैं तो यहाँ पर आपको यूज़र नेम और पासवर्ड फिल करके यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। अगर आपको यहाँ पर न्यू अकाउंट क्रिएट करना नहीं आता है तो इसके लिए मैंने पहले से वीडियो बनाया हुआ है, आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, सबसे पहले मैंने ये डिटेल फिल की, इसके बाद मैंने लॉगिन किया। लॉगिन करने के बाद ये जो आपका पोर्टल है ये ओपन हो जाता है। अब यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको पता करना है कि आपका जो री-रजिस्ट्रेशन है वो हुआ है या नहीं हुआ है। तो री-रजिस्ट्रेशन अगर आपका हो गया होगा तो यहाँ पर आपको प्रोफाइल पे जाना है। प्रोफाइल पे जाने के बाद यहाँ पर आपकी सारी डिटेल आ जाएगी कि आपका री-रजिस्ट्रेशन हो गया है या नहीं हो गया है। तो यहाँ पर जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपका अगर री-रजिस्ट्रेशन हो गया होगा तो यहाँ पर आपके सारे सब्जेक्ट शो होंगे कि आपका री-रजिस्ट्रेशन हो गया है। इसके बाद अगर आपको री-रजिस्ट्रेशन की स्लिप डाउनलोड करनी है तो यहाँ पर हिस्ट्री री-रजिस्ट्रेशन पे जाना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो अगर आपका री-रजिस्ट्रेशन हो गया तो यहाँ पर आपकी स्लिप जो है वो जनरेट हो जाएगी। आप यहाँ से प्रिंट करके अपनी जो री-रजिस्ट्रेशन की स्लिप है वो डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे आप पता कर सकते हैं कि आपका री-रजिस्ट्रेशन हुआ है या नहीं हुआ है। सिंपली आपको क्या करना है, आपको सिंपली आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर इस पोर्टल पे आना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे सर्विस, यहाँ पर नीचे आपको री-रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको नीचे दिया गया है री-रजिस्ट्रेशन हिस्ट्री, यहाँ पर री-रजिस्ट्रेशन हिस्ट्री पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर अगर री-रजिस्ट्रेशन हो गया आपका तो यहाँ पर आपको प्रिंट का ऑप्शन आएगा कि री-रजिस्ट्रेशन आपका इस डेट में हुआ है। Then आप यहाँ पर प्रिंट पे क्लिक करके आपका जो री-रजिस्ट्रेशन हो गया उसकी स्लिप जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे आप पता कर सकते हैं कि आपका री-रजिस्ट्रेशन हो गया है या नहीं हो गया है। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि आपको री-रजिस्ट्रेशन की स्लिप कैसे डाउनलोड करनी है और यहीं से आप अपना री-रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। अगर आप री-रजिस्ट्रेशन के लिए एलिजिबल होंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा री-रजिस्ट्रेशन is enable, और अगर आपका यहाँ पर री-रजिस्ट्रेशन इनेबल नहीं है तो यहाँ पर आपका री-रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। आपको ध्यान रखना है कि मैंने पहले से ही वीडियो बनाया हुआ है कि री-रजिस्ट्रेशन के लिए कौन-कौन एलिजिबल है। आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं, आपको यहाँ से भी जानकारी मिल जाएगी कि आपको री-रजिस्ट्रेशन अभी करना है या नहीं करना है। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि अगर आपका री-रजिस्ट्रेशन हो गया है तो आप कैसे पता कर सकते हैं कि री-रजिस्ट्रेशन आपका हुआ है या नहीं हुआ है, यानी कि आप री-रजिस्ट्रेशन का जो स्टेटस है वो कैसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।